Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Friend, आज मैं माइक्रोसॉफ्ट excel में वर्किंग टाइम के बारे में बताने वाला हूँ। तो माइक्रोसॉफ्ट excel ओपन करते हैं और देखते हैं वर्किंग टाइम कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे थोड़ा सा सेटिंग करना है। सेटिंग करने के बाद यहाँ पे रैप टेक्स्ट कर लो, थोड़ा सा सेंटर पॉइंट्स बना लो। और ये क्या करना है फ्रेंड, आपको यहाँ पे लिखना होगा नेम, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ start time, start start time, और यहाँ पे लिख दे रहा हूँ end time. Okay, end time लिखने के बाद हम लोग को टोटल वर्किंग टाइम हम लोग को देखना है कि वर्किंग टाइम क्या होगा। तो इसके लिए मैं नेम लिख दे रहा हूँ राहुल, जय, ओम, श्याम, ऐसे लिख दे रहा हूँ। स्टार्ट टाइम में आप कुछ भी लिख दो। तो इसके लिए फ्रेंड आपको करना क्या होगा, यहाँ से यहाँ सेलेक्ट कर लो और सेलेक्ट करने के बाद आपको फ्रेंड यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे टाइम को सेलेक्ट कर लेना है। टाइम को क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखने वाला हूँ मैं एट और यहाँ पे लिखने वाला हूँ फिफ्टीन और यहाँ पे लिखने वाला हूँ ए एम। ओके, और यहाँ पे लिख लेना हूँ नाइन और यहाँ पे लिखने वाला हूँ थर्टी पी एम। और हमें देखना है फ्रेंड कि वर्किंग टाइम क्या होगा। तो वर्किंग टाइम जानने के लिए सबसे पहले इक्वल बटन को प्रेस करना है, एक ब्रैकेट लगाना है और उसके बाद इसे क्लिक करना है, माइनस इसे क्लिक करना है और एस्टेरिक्स का सिंबल लगा करके 25 से मल्टीप्लाई कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पे 6 ए एम जो आपको दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट के साथ में एक्सक्लेमेशन मार्क लगाना है। तो कंट्रोल शिफ्ट एक्सक्लेमेशन मार्क ये फ्रेंड ऐसे बता रहा है। अब मुझे यहाँ पे कुछ और लिखना है, एग्जाम्पल के लिए मैं लिख ले रहा हूँ नाइन ए एम और यहाँ पे लिख ले रहा हूँ मैं eight P M, eight five P M. Okay, यहाँ पे लिख ले रहा हूँ इलेवन ए एम, यहाँ पे लिख ले रहा हूँ एट पी एम, यहाँ पे लिख रहा हूँ twelve, sorry eleven thirty A M और यहाँ पे लिख ले रहा हूँ सिक्स पी एम। अब मैं इसे पकड़ के खींच दे रहा हूँ फ्रेंड, आपको पता चल जाएगा कि वर्किंग टाइम क्या है। तो फ्रेंड अच्छा लगा तो like, subscribe, comment. Thank you for watching.